दोस्तो राजस्तान और मध्यपरदेश का चनाव एक्जिट पोल से पहले भी फसा हुआ था और एक्जिट पोल के बाद तो और भी फस गया लगता है तो आईए दोनों राज्यों को डिकोड करने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखे राजस्तान में कौन जीत रहा है नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्ट विजय वित्रोही आप मुझसे जुड़ चुके हैं इसके लिए आप सब करते हैं दिल से शुक्रिया और अगले कुछ आट-दस मिनट मैं आपसे जुड़े रहने की कुशिश करूँगा मध्यबदेश और राजस्थान को कॉंग्रेस को 62 से 85 और बीजेबी को 100 से 122 सीटे मिली हैं लेकिन हम बात कर रहे हैं सिरफ दो पोल की दो पोल की बात करेंगे और दो पोल के हिसाब से डिकोड करने की कोशिश करेंगे राजस्थान की बात करें तो हम आज तक और ABB न्यूस को लेते हैं आज तक के लिए दोनों की सरकार बना रहा है और दोनों की सरकार नहीं बना रहा है तो जब पोलस्टर ही निश्चित नहीं है कि किसकी सरकार बन रही है और किसकी नहीं बन रही तो ऐसा पोल फिर उन्होंने जग जाहिर क्यों किया सामने क्यों लेकर रहें कुईसी नतीजे पर खुद तो प खाता है कि 86 से 106 Congress की, यानि on average 96 Congress की, 80 से 100 BJP की, यानि 90 BJP की seat आ रही है, यानि किसी की भी सरकार बन सकती है, Congress की 106 आई तो Congress की सरकार बन गई, और BJP की 100 आई तो BJP की सरकार बन गई, अब ABP News Sleep पर चलते हैं, EVP का जो सर्वे है या C voter का सर्वे है वो confusing है बहुत ज्यादा confusing है आज तक से भी ज्यादा confusing है मैं बताऊंगा कैसे लेकिन ये कम से कम overlapping नहीं है बीजेपी 94 से 114 यानि 104 साफ साफ सरकार बन रही है अच्छे का से ठीक ठाक से बहुमत से 71 टू 91 कॉंग्रेश 81 कॉंग्रेश की आ रही है लेकिन अब इसमें दिक्कत क्या है पूल परसंटेज की है प्रॉब्लम पूल परसंटेज की प्रॉब्लम ये है कि ABP News बीजेपी को 45 परसंट और कॉंग्रेश को 41 परसंट पूल परसंटेज बता रहा है चार परसंट का फर्क है चार परसंट का फर्क और दोनों के बीच में सिरफ 23 सीटों का फर्क ये मुश्किल लगा रहता है फर्क बहुत ज्यादा होना चाहिए चार परसंट के हिसाब से पिछली बार 0.54 परसंट से कॉंग्रेश में चुनाओ जीता था लेकिन BJP से 27 सीटे ज्यादा जीती थी अब एक और इंट्रेस्टिंग है देखे मज़ेदार आप पूरा देखिए तब आपको मज़ाएगा BJP को पिछली बार करीब 39 परसंट राउंड फिगर में वोट मिला था जो 45 परसंट यानि 6 परसंट वोट बढ़ रहा है कॉंग्रेश को 39 परसंट मिल रहा है अब BJP का जो वोट बढ़ रहा है वो अन्य के खाते से जा रहा है कॉंग्रेश को छेड नहीं रही कॉंग्रेश के हिस्से में सेंधवारी नहीं कर रही है कॉंग्रेश के लिए positive point हो सकता है कि आप 5 साल अगर आपने anti-incumbency वाली सरकार चलाई लेकिन आपका वोट परसंटेज फिर भी 2% बढ़ गया तो ये एक interesting figure है कि BJP कॉंग्रेस का वोट बैंक से वोट नहीं चीन रही अन्य से चीन रही है यानि अन्य पर अगर कॉंग्रेस ने ज्यादा ध्यान दिया होता तो शायद कहानी बदल सकती थी अब सबसे interesting point है 46 सीटे ABP News सी वोटर वाला क चैता है कि 46 सीटे फसी हुई है फसी हुई है 199 में से 46 सीटे यानी हर चौथी सीट फसी हुई है जब हर चौथी सीट फसी हुई है तो आप अंतिम निश्कर्च पर कैसे पहुंचगे ऐसे पहुंचगे कि BJP के उनके हिसाब से BJP के खाते में 11 चली जाएंगी Congress के खाते में 21 चली जाएंगी और अन्ने के खाते में चौना चली जाएंगी और दूसरे लंबर पर अन्ने के लोग 30 सीटों पर रहेंगे यानि 44 सीटों पर हर 4 सीट पर अन्ने का प्रभाव ये भी कड़वड जाला है अब मज़ेदार बात है कि सी वोटर के ही लोग कह रहे हैं किसाब हमने तो ये कह दिया 46 में से बीजेपी के 11 एक कॉंग्रेस के पास 21 लेकिन 46 सीटों में अगर 80% सीटे बीजेपी जीत जाती है फसी होई तो बीजेपी 130 पार चली जाएगी लेकिन कॉंग्रेस ने 80% सीटे जीती तो भी वो 92 से पार नहीं जा पाएगी ये कहानी है इस हिसाब से उनका कहना है मोटे तोर पर कि बीजेपी राजिस्थान में चुनाव निकालने की स्थिती में है अब सीटों का अंदाजा तो सही नहीं लग पाया लेकिन ये पता लगा लिया है सीवोटर ने कि कॉंग्रेस के 11 बागी मजबूत हैं जो 8 सीटों प मालो कम मार्जिन से कॉंग्रेस बीजेपी इन सारी सीटों को जीत रही है तो इंटरस्टिंग क्या है तो बीजेपी 104 से बढ़कर 111 पर हो जाएगी और कॉंग्रेस 81 से बढ़कर 89 पर आ जाएगी तो ये किंतु प्रंतु अगर मगर मैंने बीजेपी के खाते में 80% डाल दि दिए तो बीजेपी 130 तक जाती दिखती है और कॉंग्रेस के खाते में डाल दिए तो कॉंग्रेस 90 पार करती दिखती है लेकिन 100 पार करती हुई दिखाई नहीं दे रही तो नतीजा मेरे हिसाब से क्या है आपको स्पस्ट हो जाना चाहिए मद्यपदेश की बात करते है मद से दे रहा है 230 की विधान सबा है 140 से 162 यानि 151 सीटें सबसे ज्यादा सीटें छुट को दे रहा है 68 से 90 सीटें यानि 79 सीटें कॉंग्रेस में आपने 24 का मार्जन रखा और इसमें भी 100 सीटें दे रहा है बीजेपी को अब सीटें इतनी ज़्यादा क्यों ये सवाल उठता है तो देखिए वोट परसंटेज तो निकालना आसान होता है उसका सैंटिफिक मेथड है लेकिन जितना वोट परसंटेज है उसक को सीटों में कनवर्ट करना मुश्किल होता है और कई बार इस कारण चीजें ऊपर नीचे हो जाती है एपी बी नुज कहा रहा है कि कॉंग्रेस को 44 परसंट वोट मिलेगा बीजेपी को 41 परसंट वोट मिलेगा 3 परसंट वोट का फर्क रेगा उस इसाब से वो सीटों का आ तो ये उलडवांस ही है तो उसके हिसाब से वो ज्यादा सीटे प्रोजक्ट कर रहा है अब आखरी में फिर फसी हुई सीटें राजस्थान में ABB New Sea Water के अनुसार 46 सीटे फसी हुई थी हर चौती सीट फिर भी नतीजा निकाल दिया उन्होंने अपने हिसाब से मद्धे पदेश की 230 में से 62 सीटे फसी हुई है यानि हर पौने चार सीट यानि 3.9 सीट के आसपास फसी हुई है और फिर भी आपने नतीजा निकाल दिया अब इन्होंने क्या किया मद्धे पदेश में एवी पी न्यूस वालोंने सी वोटर वालोंने कि कौन लफडा मोलने 62 सीटे फसी हुई है मोटे तोर पर राजस्तान की तरह अन्ने क्या वहां उतनी सिती है नहीं तो आधी आधी बांड देते हैं सुईधा अनुसार तो 62 में से 31 सीटे बीजेबी के ख पार कर जाएगी और 50 सीटे जीतती है तो कौंग्रेस 150 पार कर जाएगी और अगर बीजेबी 62 में से जो 31 जीती हुई इनको दिखाई गई है फसी हुई सीटे उसमें से 40 जीतती है तो बीजेबी फिर 110 के आसपा जाती हुई 110-111 आसपा जाती हुई दिखती है और 50 सीटे ज मामला थोड़ा ज़्यादा साफ दिखता है तो आप समझ गये होंगे मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए पसंद आये तो लाइक कीजे, सब्सक्राइब कीजे, शेर कीजे और घंटी जैसी आकरती बेल आइकन दवा दीजिए ताकि नया वीडियो आये तो दखकार आपको जानकारी मिल जाए आप मेंबर्शिफ ड्राइब में भी जा सकते हैं और मेरी वित्तिये मदद कर सकते हैं आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिये